हेलो स्टूडेंट्स, आइए स्टार्ट करें आज का सेशन। आज के सेशन में हम सीखेंगे degree of relation unary binary relations के साथ। तो आज का सेशन स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ आप, आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हमारे आने वाले हर एक वीडियो मिलते रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का session degree of relation. Total number of columns or attributes in a table is called degree of the relation. एक टेबल में कॉलम्स की टोटल गिनती को टेबल की डिग्री कहा जाता है। एक टेबल में जितने भी कॉलम्स हैं उन कॉलम्स की गिनती को क्या कहा जाता है? टेबल की डिग्री, और टेबल को रिलेशन भी कहा जाता है। यहाँ पे हम एम्प्लॉय ब्रांच टेबल ले रहे हैं। एम्प्लॉय ब्रांच टेबल में हमने सिक्स एट्रीब्यूट्स लिए हैं। Employee number, employee name, contact, department number, department name, department head. ये हमारे पास सिक्स एट्रीब्यूट्स हैं और एट्रीब्यूट्स को कॉलम्स भी कहा जाता है। और इस तरह से एक टेबल में जितने भी कॉलम्स हैं उनको क्या कहा जाता है? टेबल की डिग्री। तो इस टेबल में हमारे पास कितने कॉलम्स हैं, कितने एट्रीब्यूट्स हैं? टोटल सिक्स एट्रीब्यूट्स हैं। हमारे पास टोटल सिक्स एट्रीब्यूट्स हैं। तो इस तरह से इस रिलेशन की डिग्री सिक्स है। तो आपने सीखा डिग्री किसे कहते हैं? किसे कहते हैं डिग्री? एक टेबल में टोटल नंबर ऑफ एट्रीब्यूट्स को टेबल की डिग्री कहा जाता है। और इस तरह से इस टेबल को सिक्स एरी रिलेशन भी कहा जाता है। सिक्स एरी रिलेशन क्यों? क्योंकि इसमें सिक्स एट्रीब्यूट्स हैं। तो इस तरह से एक टेबल जिसमें सिक्स एट्रीब्यूट्स हैं वो सिक्स एरी रिलेशन, और एक टेबल जिसमें एक ही एट्रीब्यूट है उसको Unary relation कहा जाता है। और इसी तरह से वो टेबल जिसमें ओनली टू एट्रीब्यूट्स हैं उसे Binary relation कहा जाता है, और थ्री एट्रीब्यूट्स वाले रिलेशन को टर्नरी रिलेशन कहा जाता है। टर्नरी रिलेशन किसे कहा जाता है? जिस टेबल में सिर्फ तीन एट्रीब्यूट्स हों। तो इस तरह से आज के सेशन में आपने सीखा डिग्री किसे कहते हैं, Unary और Binary relation, और साथ ही सीखा टर्नरी रिलेशन। तो सेशन को यहीं स्टॉप करते हुए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Till then have a nice time. Thank you, bye bye.